तो दोस्तों वेलकम बैक. कास्टिंग डायरेक्टर की तरफ से कहा गया कि 100 टाइम बेटर है 3 Idiots से dunki की स्क्रिप्ट। और दूसरी तरफ आस्क srk के अंदर पर सवाल पूछा गया suhana Khans से रिलेटेड, shahrukh Khan ने उसका बहुत ही ज़्यादा अच्छा आंसर दिया। और दूसरी बात, इस सॉन्ग को सुनने के बाद, मैं बात कर रहा हूँ lutt putt gaya, इस सॉन्ग को सुनने के बाद जो अरिजीत सिंह की आवाज़ से प्यार हुआ है, जो उनकी आवाज़ को सुनने के बाद फील हुआ है, जिस तरीके से रैम्बो के साथ कलर होते हैं या फिर जिस तरीके से गिरगिट अपने कलर बदलता है, बिल्कुल उसी तरीके से अरिजीत सिंह भी अपने न्यू प्रोजेक्ट के लिए, अपने न्यू सॉन्ग के लिए अपनी आवाज़ को उसमें ढाल देते हैं, बिल्कुल चेंज कर देते हैं। सुनने के बाद ऐसा फील नहीं होता कि ये अरिजीत की ही आवाज़ है। अब जैसे आपने भाईजान का सॉन्ग में उनकी आवाज़ सुनी होगी, फिर उसके बाद अब जिस तरीके से lutt putt gaya के अंदर उनकी आवाज़ आपने सुनी है, मुझे बहुत ही ज़्यादा अलग लगी है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी है। लेकिन सारा क्रेडिट जो है वो अरिजीत सिंह को नहीं जाता। इसका जो बैकग्राउंड का म्यूज़िक है, जो बैकग्राउंड में इसकी बीट्स बनाई गई हैं, वो बहुत ही ज़्यादा लाउड नहीं है, बहुत ही ज़्यादा तेज़ नहीं है, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है जो आजकल चल, जिसको प्रीतम ने डिज़ाइन किया है। इसकी जो बीट्स बनाई हैं वो बहुत ही ज़्यादा आउटक्लास हैं और वो बहुत ज़्यादा रिलैक्स करती है। और प्रीतम के साथ स्वानंद किरकिरे हो या फिर आईपी सिंह हो, इन दोनों ने भी जो इसकी लिरिक्स को लिखा है, जो सॉन्ग के बोल लिखे हैं, जो बहुत ही ज़्यादा अलग हैं, जो बहुत ही ज़्यादा बहुत मुश्किल लफ्ज़ नहीं है, आसान लफ्ज़ हैं जो हर इंसान समझ सकता है और हार्ट टू हार्ट जो है ये लफ्ज़, ये वर्ड जो है वो टच होते हैं, जिसकी वजह से ये जो सॉन्ग है वो पूरा एक पैकेज, पूरा धमाल जो है वो हमारे सामने नज़र आया और वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। और दोस्तों आस्क srk भी हुआ, जिसके अंदर डॉक्टर पूरज जैन ने सवाल किया shahrukh Khan से। अब इनका सवाल ये था कि आप या सुहाना किसके लिए ज़्यादा एक्साइटेड है, dunki के लिए या फिर जो सुहाना की एक न्यू डेब्यू मूवी रिलीज होनी है जिसका नाम आर्ची है उसके लिए एक्साइटेड है। shahrukh Khan का बहुत ही ज़्यादा स्मार्ट आंसर था। इन्होंने यहाँ पर कहा कि मैं आर्ची के, आर्ची से प्यार करता हूँ, मैं उसके लिए एक्साइटेड हूँ और suhana Khans जो है वो मेरी मूवी मतलब dunki के लिए एक्साइटेड है। और दूसरी तरफ मुकेश छाबड़ा जो कास्टिंग डायरेक्टर हैं dunki मूवी के, इन्होंने जो कास्ट की है उससे रिलेटेड इन्होंने अपने इंटरव्यू के अंदर बात करते हुए एक बड़ी बात की। इन्होंने कहा कि अगर ऑडियंस को 3 Idiots मूवी पसंद है, जो कि बहुत सारे ऑडियंस को पसंद है, जो बहुत ज़्यादा उसको प्यार देते हैं उस मूवी को, अब अगर वो मूवी आपको पसंद है, उसकी स्क्रिप्ट पसंद है, तो उससे 100 टाइम्स बेटर जो स्क्रिप्ट है वो dunki की है, ऐसा ये कहते हैं। और कहते हैं जब भी मैंने इस स्क्रिप्ट को सुना है या पढ़ा है तो मैं इस स्क्रिप्ट को सुनकर पढ़कर रोया हूं हर बार। अब ऐसा ये मानते हैं, अब भी ये जो मूवी रिलीज होगी तो उसके बाद ही इसकी स्क्रिप्ट के बारे में पता चलेगा। अब कुछ और भी आस्क srk के ऊपर सवाल पूछे गए हैं, जिसमें शिव साई चौधरी भी हैं। इन्होंने पूछा कि इस बार जब आपको dunki मूवी की स्क्रिप्ट को सिलेक्ट करना था तो राजकुमार हिरानी आपके पास आए या आप उनके पास गए, किस तरीके से स्क्रिप्ट जो है वो सिलेक्ट हुई? तो shahrukh Khan ने बहुत ही ज़्यादा फनी अंदाज में इसका रिप्लाई दिया और कहा कि मैं गया उनके पास और जाकर स्क्रिप्ट को सुना और साइन करा और वहाँ पर टेंट लगा दिया उनके घर के बाहर, और टेंट लगाने के बाद वहीं पर इस मूवी की एडिटिंग भी जो है वो चल रही है। इस तरीके का कुछ फनी आंसर दिया। मतलब इस बात की मोटी बात यह है कि यहाँ पर जो shahrukh Khan हैं वो खुद गए थे राजकुमार हिरानी के पास और उनकी तरफ से जब स्क्रिप्ट पिच की गई तो shahrukh Khan को पसंद आई। और फिर भारत की तरफ से भी एक सवाल पूछा गया कि सर जी आपका वीज़ा लगा, अगर नहीं लगा तो मेरी कंपनी है, मेरे पास आ जाए, मैं वीज़ा लगवा देता हूँ। तो shahrukh Khan कहते हैं कि मेरे पास पैसे नहीं है, वरना मैं आ जाता और वीज़ा लगवा लेता। और दूसरी तरफ खामोश तमाशाई की तरफ से भी सवाल पूछा गया कि मैंने अभी lutt putt gaya सॉन्ग जो है वो सुना है और आप 58 की एज के अंदर इतनी इलेक्ट्रीफाइंग एनर्जी किस तरीके से लेकर आते हैं और किस तरीके से इस सॉन्ग में पुट किया आपने अपनी पूरी एनर्जी। तो shahrukh Khan ने जवाब दिया कि मेरे घर में भी एक छोटा बच्चा है, मतलब वो अपने थर्ड बच्चे की बात कर रहे हैं और वहीं से उनको एनर्जी जो है वो मिलती है और उसी के लिए जो एनर्जी है वो अपनी डालते हैं और इस सॉन्ग के अंदर भी डाली है। और ऐसे ही बहुत सारे सवाल जो हैं वो पूछे गए, मैंने कुछ आपके साथ शेयर किए। और दूसरी तरफ अगर बोमान ईरानी की बात करें तो इन्होंने भी एक सीन जो है वो दिया। आपने अगर lutt putt gaya सॉन्ग सुना तो उसमें एक फनी सीन जो है वो इनका है जो shahrukh Khan के साथ है। और अगर आपको नहीं पता तो 3 Idiots के अंदर भी ये थे और आपको पता ही होगा वहाँ पर भी इनका जो रोल था वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा था। और dunki मूवी के अंदर जो इनका रोल है वो एक टीचर का है जो एक इंग्लिश सिखाने वाला जो है वो अपना एक सेंटर रन कर रहा होगा, मतलब इंग्लिश सिखा रहा होगा उन लोगों को जो बाहर जा रहे हैं या वीज़ा लगवा रहे हैं। और वहीं पर जो है वो shahrukh Khan की तापसी पन्नू से मुलाकात होगी, मीटिंग होगी, फर्स्ट मीटिंग होगी और वहीं से जो है वो टाँका भिड़ेगा और ये लव स्टोरी जो है वो शुरू होगी। अब अगर आपने lutt putt gaya के अंदर नोट किया है तो आपको एक वर्ड भी याद होगा, एक लाइन भी याद होगी जो तापसी की तरफ से बोली जाती है कि जो ताड़ना है वो जब होना है जब मुझे वीज़ा मिल जाना है। मतलब जो है वो यहाँ पर जो srk हैं वो तापसी के पीछे पड़े होंगे और तापसी का जो है वो रोल ये होगा कि उसको बाहर जाना है और उसके लिए srk जो है वो यहाँ पर सारा तामझाम करेंगे। और किस तरीके से ये अनलीगल तरीके से बाहर जाएंगे, ये किस तरीके से एक ऐसे बंदे के हाथों चढ़ेंगे जो इनको अनलीगल तरीके से बाहर पहुंचाएगा, क्योंकि ये एक नॉर्मल पंजाबी फैमिली दिखाई जा रही है जिसको ज़्यादा कुछ जो है वो पता नहीं होगा या ज़्यादा एजुकेटेड नहीं होगा, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम होगी। लेकिन अगर दूसरी तरफ वो आर्मी वाला सीन रिलेट करें, अब क्या होगा वो तो आपको मूवी देखने के बाद ही पता चलेगा। बहुत सारे सवाल हैं, बहुत सारी इसमें जो है वो ट्विस्ट और टर्न होंगे, क्योंकि ये राजकुमार हिरानी की स्क्रिप्ट है, उनकी मूवी है, उन्होंने डायरेक्ट किया है। बहुत सारे सवाल, बहुत सारी प्रॉब्लम्स होंगी। लेकिन अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, अगर आपने ये सॉन्ग सुना है, इसके बारे में अगर आपको ये रिव्यू पसंद आया, वीडियो पसंद आई, तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।